जब मैंने दस हजार रुपए वाला वीडियो बनाया था, आप सभी से एक पक्का वाला प्रॉमिस किया था, इसके बाद बारह हजार रुपए वाला वीडियो आएगा जहां पर सारे के सारे 5G होंगे और साथ में फुल एच डी प्लस वाला ही डिस्प्ले पक्का होने वाला है। यदि आपका बजट है बारह हजार रुपए, 5G वाला फोन सर्च कर रहे हैं, बहुत ही कमाल की वीडियो में आए हैं। मैं आपको सारे के सारे धुरंधर वाले फोन बताऊंगा। बस मोटिवेशन के लिए ही यार एक लाइक कर देना, चैनल में पहली बार पधारे भाई सब्सक्राइब करके आगे बढ़ोगे ना और ज्यादा मजा आ जाएगा। फोन के प्रोज एंड कॉन्स की भी हम चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं पांचवें नंबर के फोन की, और यहां पर है Redmi 12 5G। ये नया वाला डिवाइस नहीं है। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का 4 Gen 2। मेरे हिसाब से डिसेंट वाली आपको परफॉर्मेंस मिल जाएगी। गेम खेलना है तब तो भैया आपको या तो अपना बजट बढ़ाना पड़ेगा, नहीं तो वीडियो में टिके रहिए। मैं आपको और भी कमाल कमाल के प्रोसेसर वाले फोन बताऊंगा। फोन में कोई भी मेजर हीटिंग इशू नहीं है, लेकिन अच्छी बात यह है बैक में ग्लास की बिल्ड क्वालिटी के साथ ये फोन आता है। बैक कवर लगा के ही आपको हर एक फोन को यूज करना चाहिए, चाहे वो ग्लास हो चाहे वो प्लास्टिक हो। आगे की तरफ 90 हर्ट्ज का फुल एचडी प्लस वाला डिस्प्ले मिल जाता है। डिस्प्ले में बहुत बड़ी वाली कमी नहीं है। जितने भी सस्ते रेट के फोन होते हैं ना, यहां पर जो पीक ब्राइटनेस होती है ना आउटडोर की, वो थोड़ी सी कम सी होती है, लेकिन घर के अंदर किसी भी फोन में आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। पीछे की तरफ 50 मेगापिक्सल का आपको सेंसर मिल जाता है जो आपको यार सही वाली फोटो देगा, लेकिन कोई भी अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर नहीं है। बैटरी है पांच हजार एम एच की। बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है 22.5 वॉट का, लेकिन ये जो फोन है ना ये 18 वॉट की चार्जिंग को सपोर्ट करता है। यूआई में इधर उधर वाली एप्लीकेशन आपको मिलेगी। जो चीजें आपके नहीं मतलब की फटाफट डिलीट करिए, लेकिन आईआर ब्लास्टर बहुत ही कमाल का फीचर है। सिंगल स्पीकर के साथ ये फोन इंडिया में लॉन्च हुआ है। मेरे हिसाब से Redmi 12 5G जब भी आपको सस्ते रेट में पड़े आप इस फोन की तरफ जा सकते हैं। यहां पर क्या प्रोज है क्या कॉन्स है अब आपके सामने है। फोर्थ नंबर में एक नहीं दो फोन है। एक है टेक्नो का पोवा 5 प्रो। मुझे पता है टेक्नो का 6 प्रो आ चुका है, लेकिन 5 प्रो यार आपको बारह हजार रुपए के अंदर मिल जाता है और फोन में यार बहुत बड़ी वाली कोई भी कमी नहीं है। एक तो डबल स्पीकर के साथ आ रहा है, 68 वॉट का जो चार्जर है वो भी आपको बॉक्स के अंदर मिल जाता है, मतलब आपका जो फोन होगा वो फटाफट चार्ज हो जाएगा। बैक वाला डिजाइन जगमगाता है, लाइट वाइट लगी हुई है, अलग सा यार इन्होंने मटेरियल लगाया है। 120 हर्ट्ज का फुल एचडी प्लस वाला डिस्प्ले है। डिस्प्ले भी यार डिसेंट है, बॉक्सी वाले डिजाइन के साथ मैक्सिमम फोन आते रहते हैं। यहां पर भी यूआई थोड़ा सा क्लीन होता और अच्छा लग जाता। अपडेट यार मिलेगा कि नहीं मिलेगा इसके बारे में मुझे नहीं पता है, लेकिन बैक वाला जो कैमरा है ये भी आपको निराश नहीं करेगा। 50 मेगापिक्सल का सेंसर है, लेकिन यहां पर भी कोई भी अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर नहीं है।
इस फोन में जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का डिमेंसिटी 6080। तो भैया प्रोसेसर में आप नॉर्मल वाले टास्क कर सकते हैं, हैवी वाले गेम खेलना चाहते हैं थोड़ा सा सब्र रखिए। कुल मिला के टेक्नो पोवा 5 प्रो में मेरे हिसाब से बहुत बड़ी वाली कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पर क्या प्रोज है क्या कौन सा है अब आपके सामने है। इसी नंबर में एक और फोन है जो है लावा का स्टॉर्म 5G। एक तो कमाल की बात यह है ये ब्रांड इंडिया वाला है, देसी ब्रांड है और लावा यार जग रहा है, काम करता जा रहा है। यहां पर भी जो प्रोसेसर है वो बिल्कुल सेम है जो आपको मिलता है टेक्नो के पोवा 5 प्रो में, मतलब मीडियाटेक का डिमेंसिटी 6080, वही वाली कंडीशन यहां पर भी अप्लाई होती है। मतलब हैवी वाले गेम ना ही खेलिएगा बेहतर होगा। बैक में 50 मेगापिक्सल वाले से जो आप फोटो निकालेंगे ये आपको निराश नहीं करेगी। लेकिन कमाल की बात यह है अल्ट्रा वाइड वाला भी सेंसर मिल रहा है, इधर उधर वाली एप्लीकेशन भी आपको देखने को नहीं मिलती है। भले एक एंड्रॉयड का वर्जन आपको और मिल जाए, मतलब 14 तक फोन चला जाएगा, लेकिन यूआई में अपडेट भी भरपूर मात्रा में आते रहते हैं। 120 हर्ट्ज का फुल एचडी प्लस वाला डिस्प्ले है, बैक वाला डिजाइन भी यार आपको सुंदर लगेगा। 33 वॉट का जो चार्जर है वो भी बॉक्स के अंदर मिल रहा है, वही यार 5000 एमएच की बैटरी मिल जाती है। ओवरऑल देखा जाए ना, लावा का स्टॉर्म 5G लेने वाला डिवाइस है। यदि आपको इंडियन ब्रांड का फोन लेना है, यहां पर क्या प्रोज है क्या कौन है अब आपके सामने। थर्ड नंबर में जो डिवाइस है वो है सैमसंग का गैलेक्सी F15। आज की डेट में सैमसंग वाले काफी चर्चा का विषय बने हुए हैं क्योंकि इनका जो यूआई है ना ये काफी लंबे समय तक टिका रहता है। यहां पर भी यार आपको 4 एंड्रॉइड के वर्जन और मिल जाएंगे, 5 साल का सिक्योरिटी पैच, लेकिन बॉक्स के अंदर कोई भी चार्जर नहीं मिलता है। जितना पैसा लगाएंगे ऊपर से आपके यार चार्जर के लिए भी पैसा डालना पड़ेगा। घर में आपके पास पुराना वाला चार्जर पड़ा हो तो आप उसे चार्ज कर सकते हैं, लेकिन जो चार्जिंग का सपोर्ट है वो है मात्र 25 वॉट का, बट बैटरी बड़ी वाली है 6000 एमएच की, बिंदास डेढ़ दिन ये फोन टिक जाएगा। आगे की तरफ एमोलेड वाला डिस्प्ले मिल रहा है, ये तो बहुत ही कमाल की बात है। भले पंच होल ना हो, यू शेप वाली आपको नॉच मिलती है, लेकिन डिस्प्ले यार एमोलेड है, कलर अच्छे वाले निकाल के दे देता है। बैक कवर भी बॉक्स के अंदर नहीं है। 50 मेगापिक्सल का कैमरा भी यार आपको अच्छी वाली फोटो दे देगा, अल्ट्रा वाइड वाला भी आपको सेंसर मिल रहा है। लेकिन यहां पर जो प्रोसेसर है वो इस बार एक्सिनोस का नहीं है, मीडियाटेक का डिमेंसिटी 6100 प्लस है। इस प्रोसेसर में जान तो है। आपको याद है रेडमी का 13C, वहां पर भी यही वाला प्रोसेसर है। मेरे हिसाब से प्रोसेसर काफी कमाल का है, गेम ओम भी यार आप खेल सकते हैं थोड़ा सा नॉर्मल से ऊपर वाली सेटिंग में। मैं तो इतना कहूंगा जिनको नॉन चाइनीज फोन लेना है तो आप जा सकते हैं सैमसंग गैलेक्सी F15 की तरफ। यहां पर क्या प्रोज है क्या कौन सा है अब आपके सामने। 2 नंबर में है रियलमी का 12X 5G। ये फोन में बिल्कुल नया वाला है। यदि आपको नहीं बाय करना रियलमी का 12X 5G तो आपके पास है नार्जो 70X वो फोन अमेज़न में है, रियलमी का 12X यार फ्लिपकार्ट में मिल जाता है। यहां पर जो प्रोसेसर है वो है मीडियाटेक का डिमेंसिटी 6100 प्लस। जब मैं सैमसंग की बात कर रहा था तभी आपको बताया था प्रोसेसर में दम है। बैक में कैमरा का जो डिजाइन है ना, रियलमी वाले आज के डेट में गोल गोल वाला दे रहे हैं, डिजाइन कमाल का है, देखने में फोन सुंदर भी दिखता है। 120 हर्ट्ज का फुल एचडी प्लस वाले डिस्प्ले के साथ आ रहा है। डिस्प्ले में भी बहुत बड़ी वाली कमी नहीं है, जो आप वीडियो वीडियो देखेंगे ना वो भी काफी अच्छे से देख सकते हैं। कैमरा है 50 मेगापिक्सल का, कोई भी अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर नहीं मिलता है, लेकिन कैमरा अच्छी वाली फोटो दे देता है। OIS नहीं मिल रहा है यार इस प्राइस ब्रैकेट में, लेकिन इस बार थोड़ा सा अलग हुआ है। बहुत सारे ब्रांड अब सिंगल नहीं डबल स्पीकर के साथ ही अपना फोन लॉन्च कर रहे हैं। यहां पर एयर जेस्चर वाला भी फीचर मिल जाता है, सॉफ्टवेयर भी बिल्कुल लेटेस्ट वाला है एंड्रॉइड 14, लेकिन थोड़ी सी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। जो एप्लीकेशन मिल रही है ना इधर उधर वाली, उसको डिलीट करने के लिए दो एंड्रॉइड के वर्जन आपको और मिल जाएंगे, तीन साल का सिक्योरिटी पैच, वही यार पांच हजार एमएच की बैटरी मिल जाती है, 45 वॉट का जो चार्जर है वो आपको बॉक्स के अंदर मिल रहा है। मेरे हिसाब से रियलमी के 12X की तरफ आप जा सकते हैं। फोन काफी अच्छे से अभी यार बिक रहा है। यहाँ पर क्या प्रोज है क्या कौन सा है अब आपके सामने है। अब बारी नंबर वन फोन की, लेकिन आपको पहले एक चीज क्लियर कर देता हूं, ये जो डिवाइस है वो साढ़े तेरह हजार रुपए का है, लेकिन बैंक ऑफर के बाद साढ़े बारह, बारह हजार रुपए का यदि वीवो का टी थ्री एक्स मिले ना, मेरे हिसाब से पांच सौ रुपए आपको बढ़ा के ये वाला डिवाइस बाय करना चाहिए। एक तो पंच होल वाला 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिल जाता है, डिस्प्ले ब्राइट है, अच्छा वाला है, डिजाइन में भी कोई कमी नहीं है, गोल गोल वाला यार यहां पर भी कैमरा मिल रहा है, लेकिन कैमरा जो आपको फोटो निकाल के देगा ना ये भी बहुत ही अच्छी है। 50 मेगापिक्सल का ही मेन सेंसर है, कोई भी अल्ट्रा वाइड वाला सेंसर नहीं मिलता है। यदि आप ज्यादा स्टोरेज वाले फोन की तरफ जाते हैं ना, वहां पर 4K video recording का भी ऑप्शन है। मतलब कैमरे की डिपार्टमेंट में भी बारह साढ़े बारह हजार रुपए में बहुत ही लल्लन टॉप डिवाइस है। छह हजार एमएच की बैटरी आती है, बिंदास डेढ़ दिन चल जाएगी। बॉक्स के अंदर जो चार्जर है वो है चौवालीस वॉट का। मैक्सिमम यार वीवो के डिवाइस पे यही वाला चार्जर प्रदान किया जाता है। बिल्कुल लेटेस्ट एंड्रॉइड 14 के साथ फोन लॉन्च हुआ है। दो एंड्रॉइड के वर्जन और मिल जाएंगे, तीन साल का सिक्योरिटी पैच। यहां पर भी डबल स्पीकर है, आवाज लाउड है, अच्छी वाली है। लेकिन इस फोन का जो प्रोसेसर है वो साढ़े बारह हजार रुपए में काफी तगड़ा वाला है, स्नैपड्रैगन का सिक्स जेन वन। भाई फोन में कोई भी टोटल इशू नहीं है, बेंचमार्क स्कोर आपके सामने, बिंदास आप गेम खेल सकते हैं। आपने थोड़ा सा ज्यादा पैसा लगाया, प्रोसेसर आपको यार दम वाला मिल रहा है, तो मेरे हिसाब से वीवो के टी थ्री एक्स में जनता को जाना चाहिए। अब प्रोज एंड कॉन्स भी सुन लो, क्या कहते हो यार, सभी को वीवो के टी थ्री एक्स की तरफ जाना चाहिए थोड़ा सा बजट बढ़ा के, या जो डिवाइस आ रहा है बारह हजार रुपए के अंदर वही वाला डिवाइस बाय कर लें। आपके दिमाग में कोई और फोन हो उसके बारे में भी आपको बताना है तो भैया नीचे कमेंट करके बता दो। बस यार जाते थे यही कहूंगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, चमचमाते रहिए। आपने चैनल को पक्का सब्सक्राइब कर लिया होगा, ऐसा मेरा मानना है। चलिए यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, जय हिंद।